अब जैसा कि गर्मियों का मोसम चल रहा है और दिन प्रति दिन गर्मी इतनी ज़्यादा बढ़ती जा रही है कि गैस क्या खड़े होने को बिलकुल पी दिल नहीं करता है कुछ ठंड़ ठंड़ा खाएं तो आज न हम आपके लेकर आएं आइस क्रीम ट्रेस्पी जो बनती है तो सबसे पहले हमने क्या किया है यहां कड़ाई चड़ा लिए गयास पे उपर उसमें हम डालेंगे एक बड़ा कप भर के दूद का हमने बोईल दूद लिया तभी तो अमने इसकी मुलाईल इसी में आड़ कर दिया तो दूद को हमने अच्छी तरह से गर्म करना है उबाल आने देना बस एक ही उबाल आने देना ज्यादा आमने इसको नहीं वाल लाएं क्यूंकि अब्ला हुआ दूद आप कच्चा भी ले सकते हैं तो यहां हमने वह दूद उबल रहा है तो यहां क्या करेंगे थोड़ा सा बाल में दूद उसमें करेंगे कस्टर्ड पॉर्डर क किसी भी ग्रोसरी स्वाप पे अराम से मिल जाता है तो बस आप भी लेजिए और ऐसे ही आइसक्रीम बनाईए तो यहां हमने तीन चमचिस में कॉस्टर पॉर्डर डाल कर इसको मिक्स कर देना है गाइस यह रैश्पी ना जब आइसक्रीम यह बन जाती है उसको खाने के बा जाते थे वो सम्टाइम्स तो हमें स्कूप करके कॉन में डाल के देते थे तो हम लोग सोचने थे पता नहीं कैसे बनाते है तनी टेस्टी आइसक्रीम तो वह बिल्कुल ऐसे ही बनती है जो कि बहुत ही बढ़िया लगती है तो यहां दूद में हुबाला आ चुका था तो मैं हमने डाल दी चीन जैहां मैंने क्स्टड बोल्डर का गॉल बनाकर रखा अबहुत है इसमें थोड़ाह दा लेंगे और हिलाते जाएंगे की लिए इसे घ्यास की फ्लेंगे जब बढ़ेंगे अब इसको ऐसे पार्ट में क्यों डाल रहे हो कम करके क्योंकि एकदम डालेंगे तो वहीं का वहीं जम जाएगा पूरी तरह से मिक्स नहीं होगा यह दूद में तो यह देखे यह देखते ही देखे जह गाड़ा ऊना शु तो देख सकते हैं इसको ठंडा कर लेते हैं इसको डालेंगे मिक्शिंग ग्राइंडर जार में और इसका एक पेस्ट बनाएंगे अच्छी तरह से मामा ये क्या प्रोस्सेस दिया क्रीमे भला है ये कंपर्षण है पिल्कुल कंपर्षण है कि तभी तो इसका क्रीमी टैक्च्चर आएगा तब ही हमारी ऐस्क्रीम जो और क्रीमी बन कर त्यार होगी, क्थुआ कि हमने इसमें क्रीम का यूज नहीं किया, तो यहां हमने लिए एक केकटीन, आप कोई भी बोक्स ले सकते हैं, लेकिन भोक्स बोले न, जिसका जो ढख कन है, ये टाइट हो तांकि आइस क्रिस्टल इसमें ना जमें बने तो हमने ये केक्टिन लिया तो इसमें मैं सारा जो मिक्चर है डाल दूँगी और इसके उपर मैं रखूंगी एक पनी आप चाहें तो एलमुनियम फोयल जो है वो भी रख सकते हैं तो ये मैंने पनी लिया तो मैं बिल्कुल भी आइस क्रिस्टल ना जमें तो ये देखिए हमने 8-10 सगंटे रखा था आप ओवरनाइट भी रख सकते हैं तो ये आइस क्रीम वारी कितनी अच्छी जम कर त्यार हुआ है तो इसको स्कूप कर लेते हैं आप चाहेते इसके पीसस भी कट कर सकते हैं आप जैसे हमने आइस क्रीम मिनाना है क्यों जरूरी है इसलिए इसको स्कूप कर लिया और एक बाउल में सर्व कर लिए अब इसमें डालेंगे टूटी फ्रूटी गार्निशिंग के लिए जो बहुत ही टेस्टी लगती और अच्छी लगते देखनें ये रेष्पी हमने घर पे अभी के लिए बाई बाई